ओम शांति। आज 8 दिसंबर 2018 के मीठे मीठे बाबा के महावाक्य हैं। मीठे बच्चे, आत्मा और परमात्मा का मिलन ही सच्चा सच्चा संगम या कुंभ है। सच्चा सच्चा संगम या कुंभ है। इसी मिलन से तुम पावन बनते हो। यादगार में फिर ये वे मेला लगाते हैं। यादगार में वे फिर मेला मनाते हैं। प्रश्न, तुम बच्चों में किस बात की बहुत बहुत सियानप चाहिए? युक्ति से ज्ञान मार्ग और भक्ति मार्ग को सिद्ध करना है। युक्ति से ज्ञान मार्ग और भक्ति मार्ग को सिद्ध करना है। ऐसे समझाना है जैसे चूहा फूंक भी मारता है, काटता है। मतलब हमने ज्ञान ऐसे सुना सुनाना है कि उनको फीलिंग भी ना हो, बुरा भी ना लगे और ज्ञान उनको समझ में भी आ जाए, हमारा काम भी हो जाए। तो सर्विस की युक्तियां रचनी है। कुंभ के मेले पर प्रदर्शनी लगाकर अनेक आत्माओं का कल्याण करना है। पतित से पावन होने की युक्ति बतानी है। पतित से पावन होने की युक्ति। गीत चला, इस पाप की दुनिया से दूर, कहीं दूर ले चल। ओम शांति। बाप बैठ बच्चों को समझाते हैं, पाप की दुनिया को कलयुग, पतित, भ्रष्टाचारी दुनिया कहा जाता है और फिर पुण्य की दुनिया को सतयुगी, पावन, श्रेष्ठाचारी दुनिया कहा जाता है।
परमात्मा ही आकर पुण्य आत्मा, पवित्र आत्मा या पुण्य की दुनिया बनाते हैं। मनुष्य पुकारते हैं पतित पावन बाप को। क्यों? क्योंकि खुद पावन नहीं है, खुद पतित हैं। पावन हो तो बुलाने की जरूरत ही क्या है? अगर समझते पतित पावनी गंगा या त्रिवेणी, फिर पुकारते क्यों? जाके डुबकी लगाओ और पावन बन के घर आ जाओ। त्रिवेणी व संगम पर या गंगा पर खड़े होकर भी पुकार रहे हैं, पतित पावन आओ। अर्थात कोई और है ना जो पतित से पावन बनाता है। बुद्धि फिर परम पिता परमात्मा की तरफ जाती है। परम पिता परमात्मा जो ज्ञान का सागर है, उनको आना है। सिर्फ आत्मा नहीं, लेकिन पवित्र जीव आत्मा कहा जाएगा। अभी पावन जीव आत्मा तो कोई है नहीं। पतित पावन बाप आते हैं तब जब संगम युग, जब क्या हो? संगम। संगम को कुंभ भी कहा जाता है, त्रिवेणी को संगम है, उनका नाम रख दिया कुंभ। कहते हैं तीनों नदियां आपस में मिलती हैं, वास्तव में है दो नदियां, वास्तव में है दो नदी। तीसरी नदी को गुप्त कह देते हैं। तो क्या इस कुंभ के मेले में पतित से पावन होंगे? पतित पावन को तो जरूर आना है, ज्ञान का सागर वो है। पतित दुनिया को पावन बनाना है, कलयुग को सतयुग बनाना है। ये तो परम पिता परमात्मा का ही काम है, ना कि मनुष्यों का। ये तो सब ब्लाइंड फेथ, अंधविश्वास है। अब अंधों की लाठी चाहिए, सारे अंधे हैं, उनको क्या चाहिए? लाठी चाहिए। लाठी मीन्स रास्ता दिखाने वाला। तुम अब लाठी बने हो नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार। लाठियाँ भी किस्म किस्म की होती हैं, कोई लाठी सौ रुपए की और कोई रुपए की भी मिलती है। यहाँ भी सब नंबरवार हैं, कोई तो बहुत सर्विसेबल हैं और जब बीमार होते हैं तब सर्जन को बुलाते हैं, बुलाना पड़ता है। अब यह है पतित दुनिया, तुम पावन बन रहे हो। कहा जाता है आत्माएँ परमात्मा अलग रहे बहुकाल, सुंदर मेला कर दिया जब सतगुरु मिला। तो उसको कहा जाता है संगम युग कुंभ, जब बाप आकर सबका कल्याण करते हैं। मनुष्य कुंभ के मेले पर बहुत दान करते हैं। वो कमाई होगी साधु संतों को और गवर्नमेंट को। यहाँ तुमको तन मन धन सहित सब कुछ दान करना होता है। पतित पावन बाप को वे फिर तुमको भविष्य में स्वर्ग का मालिक बनाते हैं। वो नाम लेते हैं त्रिवेणी का और दान देते हैं साधु संतों को। वास्तव में संगम उसको कहेंगे जहाँ सब नदियाँ, जहाँ सब नदियाँ आकर सागर में मिले, ना कि एक दो नदियाँ मिले, सारी नदियाँ कहाँ आकर मिले? सागर। तो नदियों और सागर का मिलन को ही सच्चा सच्चा संगम कहेंगे। नदियों और सागर के मिलन को ही सच्चा सच्चा संगम। लेकिन ये भी ड्रामा में नूंद है, इसमें गवर्नमेंट को भी रेल, मोटर, गाड़ी, जमीन आदि बहुत कमाई होती है। कोई मेला लगता है बहुत कमाई होती है, तो इतने लोग जाएँगे तो पैसे कमाएँगे ना। तो यह है कमाई का मेला। इन बातों को तुम बच्चे जज कर सकते हो, क्योंकि तुम हो ईश्वरीय मत पर, तो कुंभ के मेले का अर्थ निकलना चाहिए ना। बाबा ऐसे निबंध देते हैं, लिखो इसके ऊपर। जो सेंसिबल बच्चे हैं उनको उठना चाहिए और उनको फिर उठाना भी चाहिए। नंबर वन सबसे सेंसिबल कौन है?
ये मम्मा। नंबर वन सेंसिबल कौन है? मम्मा। फिर दूसरा है संजय, जिसको फिर बांटने के लिए पर्चे बनाने पड़े। ये त्रिवेणी पतित पावनी नहीं है, ये त्रिवेणी पतित पावनी, पतित पावन तो सर्व का सदगति दाता एक शिव। पतित पावन सर्व का सदगति दाता एक शिव। ये नदियाँ तो हैं ही, आने की बात ही नहीं। गाते हैं पतित पावन आओ, आकर पावन बनाओ, तो ये पर्चे निकालने चाहिए। बहनों भाइयों, क्या पतित पावन ज्ञान सागर परम पिता परम आत्मा है या ये नदी, या ये नदी? पर्चा छपवाना चाहिए। क्या पर्चा छपवाना है? पतित पावन ज्ञान का सागर परम पिता परम आत्मा है या या पानी की नदी। ये तो सदैव हैं, नदियाँ तो हमेशा थी, हैं और रहेंगी। परमात्मा को तो पुकारा जाता है आने के लिए। वास्तव में पतित पावन तो एक परम पिता परम आत्मा है। उसके लिए कहते हैं आत्माएँ परमात्मा अलग रहे बहुकाल, सुंदर मेला कर दिया जब सतगुरु मिला। वही सतगुरु आकर सबको सदगति दे वापस ले जाते हैं। ज्ञान स्नान तो वास्तव में परम पिता परमात्मा से करना चाहिए ना। पावन दुनिया की स्थापना परम पिता परमात्मा कराते हैं, तुम उसे जानते नहीं। भारत जब श्रेष्ठाचारी था तब उसमें देही अभिमानी देवी देवताएँ रहते थे। कौन से कौन से रहते थे? देही अभिमानी, जो अपने को आत्मा समझते थे, अनुभवी थे, उसे शिवालय कहा जाता है। अब कुंभ पर जाकर बच्चों को प्रदर्शनी लगानी चाहिए समझाने के लिए।
समझाना है, पतित पावन एक बाप है। वो कहते हैं, मैं आता ही तब हूँ जब पतित से पावन बनाना होता है। तो प्रतिज्ञा करनी पड़े। रक्षाबंधन भगवान से ताल्लुक रखता है। रक्षाबंधन बहन से नहीं, ब्राह्मण से नहीं, किससे ताल्लुक रखता है? परमात्मा से। वो आकर हमें अपनी रक्षा करने की विधि सिखाते हैं, नियम सिखाते हैं। जिन नियमों पर चलकर हम स्वयं की रक्षा करते और औरों को भी रक्षा करना सिखाते। क्योंकि जो स्वयं की रक्षा नहीं कर सकता, वो औरों को क्या रक्षा करना सिखाएगा? प्रतिज्ञा परमपिता परमात्मा से की जाती है, ना कि त्रिवेणी से। हे बाबा, हम आपकी श्रीमत से पावन बनने के लिए प्रतिज्ञा करते हैं। बाप भी कहते हैं, मैं तुमको पावन दुनिया का मालिक बनाऊँगा। ये है ब्रह्मा के इशारे। इसमें सर्विस करने वाले बहुत तीखे चाहिए, चित्र भी और बनाने पड़े, इसके लिए अच्छा मंडप भी लेना पड़े। तुम्हारे दुश्मन तो बहुत निकलेंगे, कोई समय आग भी लगाने में देरी, क्योंकि इतने उत्तेजित हो जाते, इतने गर्म हो जाते कि तुम हमारे धर्म के विरोध प्रचार कर रहे हो। वह आकर टेंट को भी आग लगा देते, किताबें भी फाड़ देते, क्योंकि उनका बहुमत है। तो बाबा कहते बच्चे टेंट को इंश्योरेंस भी करा लो, परंतु उनको कुछ नहीं कहना। वो तुम्हारे टेंट को आग लगा दें, वो तुम्हारी किताबें फाड़ दें। क्या कर रहे हैं वो? गलत कर रहे हैं, ठीक कर रहे हैं?
सही कर रहे
सही कर रहे हैं, क्योंकि उनका रोल यही है। वो क्यों ऐसा रोल कर रहे हैं?
ड्रामा
हमारा पेपर है, हमारा पेपर है, हमारी अवस्था खराब हुई हम फिर, हमारी अवस्था खराब हुई हम कैसे स्कूल में पढ़ते? प्रैक्टिकल भी साथ के साथ, वो भी बिना बताए, वो भी
बिना बोले
इशारा दे रहे हैं, ऐसा हो सकता है। हुए, क्योंकि पहले तो बहुत उग्र था समाज,
अब तो समझने लगे सब।
अब तो कहते हैं ठीक है।
अच्छा बताएँ।
तुमको तो निरहंकारी बन साइलेंस में रहना पड़े, कुछ भी करें वो, तुम क्या रहोगे? ब्रह्मा कुमारियाँ मशहूर तो हो गई हैं, पर्चे मशहूर हो गई है ना, ब्रह्मा कुमारियाँ तो मशहूर हो गई हैं, पर्चे आदि जरूर बांटने। कुंभ के मेले का खास महत्व रखते हैं। वास्तव में महत्व अब भी का है, ये भी ड्रामा का खेल है, वहाँ से भी कोई का कल्याण हो सकता है, परंतु मेहनत लगती है। कांटों को फूल बनाने में मेहनत लगती है। कुंभ के मेले में प्रदर्शनी करने में भी हिम्मत चाहिए, जान पहचान चाहिए, जो कोई विघ्न ना पड़े। तुमको सिद्ध करना है कि पतित पावन कौन है। मनुष्य पावन दुनिया स्वर्ग को याद भी करते हैं। कोई मरता है तो कहेंगे फलाना स्वर्गवासी हुआ। यहाँ तो बहुत माल ठाल होते हैं, वहाँ से फिर क्यों बुला कर ये गंद माल खिलाते हो? फिर स्वर्ग में तो खूब अच्छा माल ठाल होगा ना, उसको फिर ये नर्क का गंध खिलाने के लिए क्यों बुलाते हो? तुम श्रीनाथ के मंदिर में देखेंगे कितने माल बनते हैं। अब श्रीनाथपुरी और जगन्नाथपुरी वास्तव में है एक, एक ही, परंतु बा, बात परंतु वहाँ श्रीनाथ द्वारे में देखेंगे तो बहुत वैभव बनते हैं, बहुत वैभव बनते हैं। और जगन्नाथपुरी में सिर्फ फीके चावल का भोग लगता है, घी आदि नहीं पड़ता है। ये फर्क बताते हैं। वहाँ कृष्ण गोरा, कहाँ कृष्ण गोरा? श्रीनाथ द्वारे में, तो वहाँ बनते हैं देसी घी के पकवान, और वो बांटे नहीं जाते, और वो ब्राह्मणों द्वारा, पुजारियों द्वारा बेचे जाते हैं। और जगन्नाथपुरी में बनते हैं कढ़ी और चावल बिना घी के, क्योंकि वहाँ कृष्ण है काला। और वहाँ के मंदिर पर भी सारे जो चित्र बनाए हैं विकारी, पतित। पतित होगा तो फिर खाने को क्या मिलेगा? यही मिलेगा ना।
श्रीनाथ द्वारे में इतना भोग लगाते हैं, फिर पुजारी लोग दुकान में बेचते भी हैं, उन्हों की कमाई का आधार भी उस पर है, मिलता मुफ्त में और फिर कमाते हैं, मिलता मुफ्त में है, भोग लगाने के लिए देंगे पैसे दुनिया वाले, परंतु भोग देंगे नहीं, बेचेंगे, फ्री में नहीं बांटते। तो देखो कितनी अंधश्रद्धा की बातें हैं। यह भक्ति मार्ग, ज्ञान मार्ग, सदगति मार्ग, गंगा स्नान से थोड़े सदगति होती है। बड़ा युक्ति से समझाना है, बुरा भी ना लगे और उनको समझ में आ जाए। जैसे चूहा फूंका देकर काटता है, बड़ा ही सियानप चाहिए समझाने और समझने के लिए। कितनी नाजुक बातें हैं। मनुष्य कहते हैं हे परम पिता परमात्मा, तुम्हारी गत मत तुम ही जानो, इसका अर्थ तो समझते नहीं। तुम्हारी श्रीमत से जो सदगति मिलती है वो तुम ही कर सकते हो और कोई कर ना सके। सर्व का सदगति दाता एक है, सर्व अक्षर जरूर डालना है। समझाया बहुत जाता है, परंतु समझने वाले तो बहुत थोड़े निकलते। समझाया तो बहुत जाता है, पर तो समझने वाले बहुत थोड़े निकलते। प्रजा तो बहुत बनती रहती है। मनुष्य खुदा के नाम पर बहुत दान पुण्य करते हैं तो एक जन्म के लिए फल मिल जाता है। यहाँ तो 21 जन्म के लिए मिलता है। ईश्वर अर्थ दान करने से ताकत मिलती है। ये ईश्वर को जानते नहीं तो ताकत ही नहीं रहती है। हिंदुओं के गुरु गोसाई तो ढेर हैं। क्रिश्चियन को देखेंगे तो एक का, क्रिश्चियन को देखेंगे तो एक है, एक का कितना रिगार्ड है। रिलीजन इज माइट कहा जाता है। अभी तुम रिलीजन को समझा है, अभी तुमने रिलीजन को समझा है कि धर्म होता क्या है, तो कितनी ताकत मिलती है। बाबा कहते हैं बच्चे सबको ये वशीकरण मंत्र दो। बच्चों को बाप कहते हैं तुम जहां से आए हो उसे याद करो तो अंत मति सो गति हो जाएगी। बाप को याद करने से ही पावन बन सकते हो, पाप दग्ध, दग्ध होंगे। बाप और वश्य को याद करना है, जिससे सारा चक्र बुद्धि में आ जाता है। गृहस्थ व्यवहार में रहते देख के सर्व संबंधों से बुद्धि निकाल बाप के साथ जोड़ने का पुरुषार्थ करना है, जो फिर अंत समय भी वही याद पड़े, और कोई की याद पड़े तो सजा खानी पड़ेगी। फंस गए, फंस गए ना, किसी और को याद ही नहीं कर सकते। कोई और याद आया, चाहे वो देह का संबंधी हो, चाहे अलौकिक सेंटर के भाई बहन हो, कोई याद आया, कोई याद आया माना, याद आना माना कहना मानना। यदि आपने सिवाय बाप के किसी का भी कहना माना तो क्या हो जाएगा?
फेल फेल हो
हम्म? फेल। क्योंकि हम किसी और का कहना मान रहे हैं तो बाप का कहना नहीं मान रहे ना। किसी और का कहना मान रहे हैं तो बाप का कहना नहीं मान रहे ना। क्योंकि बाबा कहते वही बात आपके परिवार वाले मित्र संबंधी कोई भी कह रहा है और वही बात मैं कह रहा हूँ तो किसकी माननी है?
हाँ।
बाबा की बात माननी है। तो भी बाबा की ही बात माननी है। ये सोच करके नहीं मानना है कि मेरी माँ भी ऐसे कहती थी। माँ कहती थी ठीक है, परंतु अब बाबा ने कहा है इसलिए मुझे उसे अपने जीवन में स्वीकार करना है। क्योंकि कोई भी संपूर्ण नहीं है। जो संपूर्ण है उसी की बात मानने से हम मैक्सिमम को प्राप्त कर सकते हैं, संपूर्णता को भी प्राप्त कर सकते हैं। यदि बीच में हमने किसी और को मिक्स किया तो संपूर्णता को कभी प्राप्त नहीं कर सकते।
नहीं कर
बाप जो विचार माँ से मिल रहे हैं और माँ वही शब्द कह रही थी, इसमें क्या दो रहा है? बाबा क्या तकलीफ़ है?
हाँ, अंतर बहुत अच्छा, बहुत अच्छी बात है।
नहीं, इनको क्या तकलीफ़ हो गई?
देखिए, बहुत सीधी सी बात समझनी है कि वही बात माँ ने कही है और वही बात परमपिता परमात्मा ने कही है। यदि हमने ये सोचकर उसे स्वीकार किया कि ये मेरी माँ ने कहा है, माँ संपूर्ण नहीं है, उसमें सर्वशक्तियाँ नहीं है। परमात्मा संपूर्ण, सर्वोच्च और सर्वशक्तिमान है।
नहीं, क्वेश्चन तो एक ही है।
उसके कहने में जो ताकत है और मां के कहने में जो ताकत है वो अंतर है।
बाप ने कहा और मैंने कहा।
बाप ने कहा क्योंकि वो संपूर्ण है, एक ही क्वेश्चन एक टीचर समझाए,
भाई, मैं तो बाप के वर्ड को ही दोहरा रहा हूँ, मैं अपना तो उसमें लपेश नहीं कर रहा कुछ भी, फिर भी गलत है।
परंतु तो भी तो भी बाबा कहते बहुत ध्यान से समझना है, बाबा से डायरेक्ट मुरली सुनना। बाबा कहते मुरली में अंतर कैसे आता है? दीदियों दादियों से मुरली सुनना भाई बहनों से मुरली सुनना और स्वयं मुरली पढ़ना अंतर है। उतनी अथॉरिटी से कोई दीदी दादी भी नहीं बोल सकते जितनी अथॉरिटी से बाबा बोलते। बाबा जितनी अथॉरिटी से ज्ञान को समझा सकता है कोई नहीं समझा सकता, कोई नहीं समझा सकता। ये बात बुद्धि में
भाई सभी मुरली तो बाप की नहीं है, ब्रह्मा बाबा ने भी लिखी है, अभी रमेश भाई लिख रहा है।
रमेश भाई कोई मुरली नहीं लिख रहा बात, सिर्फ राजू भाई बाबा की मुरलियों को कंपाइल करते हैं, इकट्ठा करके हम सबके पास भेजते।
ले खाते हैं।
बाकी अपनी तरफ से वो कुछ
नहीं, अब मुरली कहाँ से आ रही है, कौन सुना रहा है?
मुरली जो बाबा ने 1936 से अब तक सुनाई है, उन मुरलियों में से राजू भाई दिन के हिसाब से, त्योहार के हिसाब से, प्रोग्राम के हिसाब से सोचकर वो वो पैराग्राफ अलग अलग मुरलियों से लेकर ये मुरली बना देते हैं। अपनी मर्जी इसमें नहीं करते। वो मर्जी सिर्फ इतनी करते हैं कि ये इस दिन को मुरली हम लिख रहे हैं, बना रहे हैं, तो इस दिन को कौन सी बातें कहनी चाहिए। वो सिर्फ दिवाली के संबंध में, दिवाली के आसपास उसी की बातें की जाएं, होली है तो होली की की जाए। इसलिए राजू भाई को बाबा ने ये ड्यूटी दिया कि तुमने मुरली बनानी है, ठीक है क्या नहीं? तो इसलिए बाबा जितनी अथॉरिटी से कोई बात समझा सकता है कोई भी नहीं समझा सकता। बाप को याद करने से ही पावन बन सकते हो, पाप दग्ध होंगे। बाप और वर्षे को याद करना है जिससे सारा चक्र बुद्धि में आ जाता है। गृहस्थ व्यवहार में रहते देह के सर्व संबंधों से बुद्धि निकाल बाप के साथ जोड़ने का पुरुषार्थ करना है। जो फिर अंत समय भी वही याद पड़े और कोई की याद पड़ी तो सजा खानी पड़ी, पद भी कम हो जाएगा। वास्तव में कुंभ कल्प के संगम को कहा जाता है, जब आत्माएं और परमात्मा मिलते हैं, परमात्मा ही आकर राजयोग सिखाते हैं, वह है पुनर्जन्म रहित। परंतु बच्चे भी समझते नहीं, श्रीमत पर चलते नहीं तो बेड़ा पार कैसे हो? बेड़ा पार होना माना रजाई पद पाना। श्रीमत से ही राजाई मिलती है, श्रीमत पर नहीं चलते तो आखिरी खत्म हो जाते हैं। सजनियां साथ में वे चलेंगी जिसका दीपक जगा हुआ होगा, जिनके दीवे बुझे हुए हैं वो साथ थोड़े चलेंगी।
अनन्य बच्चे ही चलेंगे, बाकी तो नंबर वार पिछाड़ी में आते रहेंगे, लेकिन पवित्र तो सब बनेंगे, लेकिन पवित्र तो सब बनेंगे।
सब बने।
अकाउंट तो सबको बराबर करना है। सब आत्माएँ भी एक जैसी ताकत वाली नहीं हो सकती। हर एक आत्मा का पार्ट अपना अपना है, एक जैसा पद नहीं मिल सकता। अंत में सबका पार्ट क्लियर हो जाएगा। झाड़ कितना बड़ा है, कितने मनुष्य हैं, मुख्य तो बड़े बड़े टाल टालियाँ हैं, वो देखने में आएँगे। मुख्य है फाउंडेशन, बाकी तो बाद में आते हैं, उनमें ताकत कम होती है। स्वर्ग में सभी आ नहीं सकते। भारत ही हेवन था, ऐसे नहीं कि भारत के बदले जापान हेवन बन जाएगा, ऐसा हो ही नहीं सकता। अच्छा, मीठे मीठे बाप दादा व मात पिता के लाडले सिक्की लदे ज्ञान सितारों बच्चों प्रति याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते, रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते। रात्रि क्लास है 24 अप्रैल उन्नीस सौ अड़सठ की। बच्चों को समझाया गया है और धर्म स्थापक कोई भी सभी का कल्याण नहीं कर सकता, कोई भी सभी का कल्याण।
नहीं
वे आते हैं, सभी को ले आते हैं। दुनिया वाले पैगंबर आएँगे तो उनके पीछे उस धर्म को मानने वाले भी आ जाएँगे। जो लिबरेट कर गाइड करते हैं उनका गायन है, वो भारत में ही आते हैं। तो भारत सभी से ऊंच देश ठहरा, भारत की बहुत महिमा करनी है। बाप ही आकर सर्व की सदगति करते हैं, तभी तो शांति होती है। विश्व में शांति थी, सृष्टि के आदि में स्वर्ग में एक धर्म था, अभी अनेक धर्म है। बाप ही आकर शांति स्थापन करते हैं। कल्प पहले मिसल, जैसे पांच हजार साल पहले शांति स्थापन की थी, वैसे ही अब आकर शांति स्थापन करते हैं। तुम बच्चों को ज्ञान मिला तो विचार सागर मंथन चलता है, और तो कोई और कोई का तो चलता ही नहीं। ये भी तुम समझते हो, देह अभिमान के कारण देह की ही, देह को ही पूछते हैं। आत्मा पुनर्जन्म तो जरूर यहाँ ही लेगी ना। अभी तुम समझते हो पावन तो एक ही है, बाप ही गुप्त ज्ञान देते हैं जिससे सभी की सदगति हो जाती है। बाकी हनुमान, गणेश आदि ये होते नहीं। इन सभी को कहा जाता है पुजारी। जितने भी मूर्तियां हैं, देवी देवताएं हैं, ये सारे के सारे क्या हैं? पुजारी। जो पुजारी होता है वो पूज्य।
अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लधे बच्चों प्रति रूहानी बाप व दादा का याद प्यार और गुड नाइट। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को
याद प्यार और गुड नाइट।
मुख्य बातें हैं, सजाओं से बचने के लिए देह के सब संबंधों से बुद्धि योग निकाल एक बाप से बुद्धि योग जोड़ना है। अंत समय में बाप के सिवाय कोई याद ना आए, निरहंकारी बन साइलेंस में रहे, कांटों को फूल बनाने की मेहनत करनी है, श्रीमत पर अंधों की लाठी बनना है, पावन बन पावन दुनिया बनानी है। वरदान है वाचा के साथ मनसा द्वारा शक्तिशाली सेवा करने वाले सहज सफलता मूर्त भव। जैसे वाचा की सेवा में सदा बिजी रहने के अनुभवी हो गए हो, सारा दिन इसके साथ बोलो, इसके साथ बोलो, या ज्ञान की बातें सुनाने की सेवा करो, मुंह से प्रदर्शनी समझाना, इसके तो आप अनुभवी हो गए हो। अब ऐसे हर समय वाणी के साथ क्या करो, मनसा सेवा भी करो। मतलब मन में भी उनके प्रति वही प्यार, सम्मान, सहयोग की भावना है। समझाते वक्त भी वाणी से समझा तो रहे हो, पर तो अंदर यदि मनसा तुम्हारी ठीक नहीं है तो भी सेवा में पूरी सफलता। मनसा सेवा अर्थात हर समय हर आत्मा के प्रति स्वतः शुभ भावना और शुभ कामना के शुद्ध वाइब्रेशन अपने को और दूसरों को अनुभव हो। मन से हर समय सर्व आत्माओं प्रति दुआएं निकलती रहें तो मनसा सेवा करने से वाणी की सेवा, मनसा सेवा करने से वाणी की एनर्जी जमा होगी और मनसा की शक्तिशाली सेवा सहज सफलता मूर्त बना देगी। स्लोगन है, अपनी हर चलन से बाप का नाम वाला करो तो हो तुम सच्चे सच्चे खुदाई खिदमतगार। ओम शांति।